आप सबी का स्वागात है मेरे यूटूब चैनल डिजी फॉल्टेक पे आज मैं आपके लिए 24 OS का रिव्यू लेके आया हूँ इस वीडियो पे हम आगे बढ़ेंगे उससे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा मेरे यूटूब चैनल डिजी फॉल्टेक को प्लीज सब्क्राइब करें बेल बटन दबाएं और बेल आइकन जरूर से क्लिक करें मेरे इस वीडियो को लाइक करें सेयर करें और कमेंट ड्रॉप करें वीडियो को पूरा देखें इस्टार्ट टू लेके एंड तक बिना किसी स्कीपेन फॉर्वड के मुझे सारे सोसर प्लेटफॉर्म पे फॉलो कर लें और इस वीडियो के आई बटन और डिस्क्रिप्शन को भी चेक करना ना भूले मेरे अल्टरनेटिव यूट्यूब चैनल को भी प्लीज सब्क्राइब करें बेल बटन दबाएं नोटिफिकेशन आइकन क्लिक करें अब हम आते हैं अपने चैरीस ओएस के रिव्यू पे फर्स्ट ओफॉल आप देख सकती है ये चैरीस ओएस का डिफॉल्ट वाल पे पर है चैरीस ओएस का बिल्ड जो हमारे पास आया है ये आया है जी एप वेरियंट तो सबसे पहले मैं आपको अब आउट दिखाता हूँ चैरीस ओएस का लोगो आपको दिख रहा है एंड्रॉइड 12L है चैरीस वर्सन है 3.9 मैंटेनर का नाम है कोटा 69 और जुलाई सिक्यूरिटी पैच मिलेगा आपको और प्ले सिस्टम अपडेट वर्सन 12 है vailiche kernel जो है ze loss का kernel यूस किया गया है या फिर आपको ze loss समझ में नहीं आ रहा है तो lineage OS का kernel यूस किया गया सिलीनिक्स बेज जो है वह इनफोर्सिंग का बेज़ रहेगा और जो बिल्ड है वह 20 जुलाई का है अब हम आते हैं डिटेल्स पे फर्स्ट आफ ओल फिजिकल नविगेशन बटन लाइट काम नहीं कर रहा है लेफ्ट सैट पे आपको गूगल पेज मिल जाएगा क्योंकि जी अब करके देखें कि आपको इतने ही प्री इंस्टॉल गूगल एप्स देखने को मिलेंगे तो सबसे पहली बात मैं आपको दिखा देता हूँ देखिए डाइलर क्या है गूगल का है कोई कॉल रिकॉर्डिंग नहीं मिलेगा अब मैं आपको दिखा देता हूँ गूगल फ अगर आप यूज करते हैं तो ANX camera भी यूज कर सकते हैं बाकी पूरे mostly Google के apps आपको देखने को मिल रहे हैं इसमें जो की अच्छे से काम कर रहा है working का तो कोई इसू नहीं अब बात करते हैं me port app की तो me port app भी working है description में download link available है Google का जो camera है वो भी मैंने बता दिया है और Gcam के link तो मैं दूँगा नहीं क्योंकि ये already एक GF variant है तो अलग से G app का link देने का कोई मतलब नहीं है अब हम आते हैं अपने phone के settings पे ये रहा हमारा settings सबसे पहले हम developer option enable करेंगे और देखेंगे कि क्या ये ROM कितना RAM processor use कर रहा है तो सबसे पहली बात ये रहा developer option 1.9 GB consume कर रहा है मैंने हमेसा से आपको कहा है vanilla अगर available होता है किसी भी ROM का तो पहला preference आप vanilla को दें उसके बाद उसमें भी G app बहुत से market में आते हैं तो पहला preference आप flame G app basic को दें ऐसे combination से आपका 1.5, 1.6 GB यानि कि 50-55% RAM पे आपका पूरा operating system ready हो जाता है तो जितना ज़्यादा आपको RAM processor free मिलेगा उतना ज़्यादा आपको smoothness मिलेगा चलाने में lag नहीं लगेगा hang नहीं लगेगा gaming खेलने में भी मजा आएगा अब अगर बात करते हैं कि कुछ ऐसे रोम जिसमें आपके पास choice ही नहीं है कि यार मुझे G app डालना है या vanilla डालना है जैसे कि me port रोम होते हैं या pixel based रोम होते हैं इसमें mostly आपको G app included आते हैं तो वहाँ पर तो आपके लिए कोई choice नहीं है आप चलाइए अगर lag लग रहा है तो उसे set होने का time day 24 hour उसके बावजूद lag लग रहा है तो मत चलाइए रोम बस यही आप कर सकते हैं तो यह जो है यहाँ पर आपको basic बहुत सारी चीजेश देखने को मिलते हैं अब हम आते हैं अपने रोम के review पे तो मैं आपको सबसे पहले ले चलता हूँ इसके settings पे अब आप settings पे देखिए network connected पे कुछ नहीं है बताने लाइक cherry settings पे अगर हम चलें तो यहाँ पर आपको काफी सारा setting देखने को मिलता है बट सिधा हम चलेंगे mislaneous पे यहाँ पर हम दिखते हैं कि game space हमें देखने को मिल रहा है यानि कि आप जो भी game खेलना चाहते हैं उसे download करने के बाद यहाँ add कर लिजेगा और game space edit कर लिजिए या फिर customize कर लिजिए अपने according उसके बाद आप game खेलिए unlock higher fps एक बार on करके भी खेल के देख लिजेगा game और off करके भी खेल के देख लिजेगा ताकि आपको difference समझ में आ जाए अब बात करते हैं यहाँ पर आपको पूरे settings मिल जाएंगे एक-एक settings दिखाने का कोई sense नहीं बनता है आपको जो setting करना है category बना हुआ है category पढ़िए और वो setting खोल के आप कर लिजेगा यहाँ से बाहर चला जाए display कुछ नहीं है बताने like app में भी कुछ नहीं है मैंने बता दिया battery की बात करें तो battery backup अच्छा है बट फिर भी आप अपने phone पे खुद जब इसे load करेंगे तो अपने according चेक कर लिजेगा उसके बाद अपना review बनाईए कि इस रोम पे battery कैसा मिल रहा है मेरे review पे device पे battery backup अच्छा मिला है इस रोम पे आगे बढ़ते हैं storage की बात करें तो storage definitely 7.5 GB कही consume दिखेगा हमें 3 GB पे अगर आपके पास 4 GB device है तब आप use करेंगे तो आपको मिलेगा 8.5 GB का consume इससे आगे बढ़ा जाए अब बात करते हैं security पे तो security पे आप देख सकते हैं phone का रोम not encrypted है तो data safe secure रहेगा कोई delete होने का risk नहीं है जब तक कि आप खुछ से encrypt करके बीन decrypt किये format वागरा ना कर दें तभी data delete होगा otherwise ऐसा कुछ नहीं होगा या corrupt होगा data ऐसा कुछ working वाला problem नहीं आएगा systems के अंदर आपको gesture मिल जाएगा gesture पे आपको screenshot वाला function मिलेगा जो मैं enable कर लेता हूँ अपना thumbnail create करने के लिए यहाँ पर आपको और भी कुछ basic से screen gestures मिल जाएगे और developer option पे आप अपना ही according जो भी on off करना चाहते हैं वो कल लिजेगा या फिर as it is default setting पे आप छोड़ सकते हैं जैसी आपकी इच्छा अब मैं आपको एक बार फिर बता दू कि systems पे unofficial roam होने के कारान यहाँ पर आपको कोई updater देखने को नहीं मिलेगा और about पे अब आप जाके फिर से मैं आपको दिखा देता हूँ android 12 के details cherries OS logo android 12 L cherries version 3.9 maintainer है quota 69th july security patch और 4.9 zilos candle याने की lineage based candle build है 20 july का तो यह नए maintainer के तरफ से आया है काफी दिनों बाद आया है cherries OS ज्यादा lag fill नहीं आया है मुझे अगर आप use करना चाते तो definitely use कर लिजेगा बसरते आप अपने according भी इससे अच्छे से चेक कर लिजे जो भी आप अगर different तरीके से use करते हैं मेरे uses pattern के according रों ठीक है ज्यादा कुछ major bugs नहीं है day to day basis पे use किया जा सकता है साथ में इस पे vanilla वेरियंट एवलेवल नहीं है अगर vanilla वेरियंट एवलेवल होता तो much better होता hopefully developer जो है हमारे next build से vanilla variant of course लाएं और मैं तो ये सभी maintenance को request करता हूँ कि आप हर एक chrome का vanilla variant जरूर से release करें क्योंकि vanilla variant हमारे पुराने device के लिए काफी convenient होता है अब हम मिलेंगे अपने next video पे thank you